वीगार्ड प्रिजेंट्स कौन जीत रहा है को पावर्ड बाइ सेंसुडाइन और विमल बोलो जुबा के सरी यारों सीटें बंदेल खंड की इंडिया गडवन्दन जीतेगा क्या मुद्दे लेकर आप लोगों की पार्टी गई है इंडिया गडवन्दन के साथ मुद्दे तो इतने हैं कि गिनाते गिनाते अपका टैम इल पूरा हो जाएगा बोट डालने माले लोग आएंगे मुद्दा जो है आज की तारिक में विरोजगारी महःगाई और स्वास्त का जो मुद्द्ड इूटा है वैक्सीन मुद्दा इन तौम मुद्दॉगों को ले करकर के जनता सीधे सरकार को बदलने के लिए तैयार है लोगतंत्र को बचाने के लिए समधान को बचाने के लिए जो देश व्यापी अंदोलन शुरू हुआ है घर घर इसकी आबाज पहुची है आदनिय राहूल गांदी जी ने इस आबाज को घर घर पहुचा करके जनता और सरकार के बीच का चुनाव करा दिया है आज कोई party चुनाव नहीं लड़ रही है आज सीरे जनता चुनाव लड़ रही है और जब जनता चुनाव लड़ती है या जनता किसी भी काम को ले लेती है अपने हाथ में तो जन्ता की विजय होती है, कोई उसे रोक नहीं पाता है। अभी जल सक्ती मंत्री ने कहा है कि भुंदेल खंड में पिछली सरकारों ने काम नहीं करा है। तब से काम हुआ है। किस तरीके से देखेंगे क्या पिछली सरकार नाकाम रही थी। उनकी सरकारों ने तो ये तिक कहा है पिछले आजादी भी हमें रेंट पर मिली है तो उनकी बाते कहने का संग्या लेने की ज़रूरत नहीं है वो तो जो कह जाएं कम हैं वो तो कहते हैं चवदा से पहले देसे ही नहीं था चवदा से पहले देस आजादी नहीं था वगेरा व बाजी है आज जो कह रहे हैं वो भी जुम्लेबाजी है आज सीधी लड़ाई उनकी जनता से है जनता और सरकार के बीच की लाई है और निश्यत जनता जीतेगी सरकार हारे क्या लग रहा है यूपी में कितनी सीटे आएंगी फिर भी इंडिया गटबंदन और सुमाजवादी पार्टी और इंडिया कॉंग्रेस का गटबंदन कितनी सीटेगी है हमको लगता है पैसर सीटों का आकड़ा है हम लोगों का जोड रहे हैं अभी तक का अब दो चरण और सेस है और कहीं ऐसा नहों फिर वो उत्तप्रदेश में दो सीटों पे आ जाएं वीगाड प्रिजेंट्स कौन जीत रहा है को पावर्ड बाई सेंसोडाइन और विमल बोलो जुबां के सुरी